और आज के सेशन के अंदर कंप्लीटली पूरा डिस्कस कर लेंगे, पूरे इस ब्लॉक को मोल्डेड करके सारे क्वेश्चन निकाल देंगे। तो कंटिन्यूअसली बने रहेगा, नोटबुक साथ में रखेगा क्योंकि सभी कॉन्सेप्ट आपको लिखने हैं, क्योंकि आपके जो भी कॉन्सेप्ट बताए जाएंगे वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। चलिएगा मैं स्टार्ट करता हूं, इसी क्वेश्चन को स्टार्ट करता हूं। 54 नंबर का क्वेश्चन हमने लास्ट छोड़ा था, इसी क्वेश्चन से मैं सेशन को स्टार्ट करता हूं। फटाफट से लाइक शेयर कर दीजिएगा और कंसंट्रेशन के साथ बने रहेगा और कंटिन्यूअसली बने रहेगा लास्ट तक। सेशन का टाइमिंग पीरियड आपको बता दूं मैं, टाइम कह नहीं सकता कितना लग सकता है, दो घंटे भी लग सकते हैं, तीन घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन सेशन पूरा हो जाएगा आज के इस सेशन के अंदर, आपका ब्लॉक पूरा हो जाएगा आज के इस सेशन के अंदर। चलेगा, इस क्वेश्चन के अंदर अपन देखें 54 नंबर यानी चौवन नंबर क्वेश्चन हमने लास्टली छोड़ दिया था। इस क्वेश्चन को हमने रिपीट भी किया था, लेकिन कुछ डिस्टर्बेंस के कारण से क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाए थे, तो इसी से मैं, इसी क्वेश्चन से मैं सेशन को स्टार्ट कर रहा हूं। चलेगा, क्वेश्चन आपसे पूछा था common cancer of oral cavity. Oral cavity या बक्कल कैविटी जो आपकी होती है, यानी जनरली बात कहें तो माउथ कैंसर की बात करें, oral cancer, mouth cancer, buccal cavity का कैंसर या आपकी ओरल म्यूकोसा का कैंसर, अगर इस टाइप का कैंसर है तो most common type of cancer आपको बताना है यहां पर कि किस टाइप का कैंसर, ओरल कैविटी का जो कैंसर होता है उसके अंदर सबसे मोस्ट कॉमनली किस सेल के अंदर या किस टाइप का कैंसर देखने को मिलता है। क्वेश्चन का मतलब समझ गए, अब ऑप्शन आपको समझना है। देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आना चाहिए, ऑप्शन आपको समझ में आना चाहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा, मेरा 100% आपको दूंगा। अब आप डिसाइड कर लीजिएगा आपको कितना परसेंट लेना है। चलेगा, मेरा 100% ले लीजिएगा, मैं 100% दे रहा हूं। बिल्कुल जो जहां पर क्वेश्चन रहेगा, जो जहां पर कॉन्सेप्ट रहेगा, बिल्कुल वहीं पर बता दिया जाएगा। बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होना है, बिल्कुल कंटिन्यूअसली बने रहना है कंसंट्रेशन के साथ। चलेगा, क्वेश्चन का मतलब ये था, देखिएगा क्वेश्चन में सीरीज में आज जो सेशन है स्पीड होने वाली है, क्योंकि स्टार्टिंग सेशन है इसलिए थोड़ा स्पीडली नहीं हो पा रहा हूं, लेकिन अभी थोड़ी देर बाद में आपका सेशन स्पीड से हो जाएगा और बहुत ही जल्दी आपका सेशन के अंदर सभी क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। चलेगा, उम्मीद करता हूं सभी कैंडिडेट जुड़ गए होंगे जो daily up to date session के अंदर रहते हैं। तो आज के सेशन के अंदर पहला क्वेश्चन आपका हो गया है कि ओरल कैविटी के अंदर जो मोस्ट कॉमन टाइप का कैंसर है वो कौन सा होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार बना लीजिएगा, आपके एग्जाम में डायरेक्टली रिपीट हो सकता है। पहला ऑप्शन यहां पर है squamous cell carcinoma, second option है यहां पर एडेनोकार्सिनोमा, थर्ड ऑप्शन है यहां पर सार्कोमा और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर मेलेनोमा। चलिएगा, आंसर आपको देना है फटाफट से। हर क्वेश्चन के रिगार्डेड केवल दो सेकंड आपको मिलेंगे, उसके बाद आंसर आपको बता दिया जाएगा और सेशन को आगे बढ़ा दिया जाएगा। चलेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है, फटाफट से जल्दी कीजिएगा ताकि आगे बढ़े अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। Squamous cell carcinoma most common type of cancer या most common type of cancer of oral cavity. Oral cavity का मोस्ट कॉमनली कैंसर देखने को मिलता है स्क्वामस सेल्स के अंदर। Squamous cell carcinoma most common type है, मोस्ट कॉमन कैंसर होता है ओरल कैविटी का, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है। अगर इसके बाद कहे तो अपन एडेनोकार्सिनोमा को रख सकते हैं जो कि सेकंड ऑप्शन यहां पर है, लेकिन मोस्ट कॉमनली अगर आपसे पूछा है तो स्क्वामस सेल कार्सिनोमा आपको भूलना नहीं है। काफी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एज इट इज क्वेश्चन आया हुआ है और आपके bpcchn के रिगार्डेड आपके एग्जाम में आ सकता है, इसलिए आपको याद रखना है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सेशन को लाइक शेयर करते रहेगा ताकि सभी तक सेशन पहुंच जाए। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 55 नंबर क्वेश्चन। 55 नंबर क्वेश्चन कहता है breast cancer is commonly being detected by. देखिएगा, ब्रेस्ट कैंसर किसी लेडी के अंदर अगर ब्रेस्ट कैंसर हुआ है, किसी लेडी के अंदर, किसी महिला के अंदर अगर ब्रेस्ट कैंसर हुआ है तो कॉमनली कैसे डिटेक्ट कर पाएगी वो? कॉमनली ब्रेस्ट कैंसर को कैसे डिटेक्ट किया जा सकता है? क्वेश्चन समझ में आ गया? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। मोस्ट सूटेबल ऑप्शन आपको चूज करना है। हो सकता है सभी ऑप्शन सिमिलर आपको लगे, लेकिन आपको उनमें से भी प्रायोरिटी देनी है, ध्यान रखें। और आपके एग्जाम में ट्रेनिंग बेस्ड क्वेश्चन ही आएंगे, कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम बेस्ड ज्यादा ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, केवल और केवल आपके ट्रेनिंग बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ट्रेनिंग आप कर रहे हो। चलेगा, यहां पर पहला ऑप्शन है आपका BSc breast self examination, second option है यहां पर मेमोग्राफी, थर्ड ऑप्शन है यहां पर अल्ट्रासाउंड यानी यूएसजी सोनोग्राफी, और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर ब्लड टेस्ट। चलेगा, किस डायग्नोस्टिक टेस्ट के जरिए, किस डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन के जरिए ब्रेस्ट कैंसर को आसानी से और कॉमनली डिटेक्ट किया जा सकता है? आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? चलेगा चलेगा, इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है आपका, बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है BSc breast self examination. BSc क्या होता है सर? ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन होता है, ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन होता है। सर ये कब स्टार्ट होता है आप सबको पता होगा, जो लेडी है 20 ईयर ऑफ एज जो होती है वहां से ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करवाना स्टार्ट कर दिया जाता है। अगर कोई एबनॉर्मलिटीज ब्रेस्ट के अंदर देखने को मिले, कोई लंप, कोई स्टोन या कोई लंप वगैरह अगर देखने को लगे, अगर फीमेल को लगे कि लंप हो सकता है तो फिर ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करवाया जाता है। और जनरली इसकी रिगार्डेड हमने कंप्लीटली एक सेपरेट सेशन के अंदर डिस्कस किया है, तो ज्यादा यहां पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि सेशन हम ना हमारा जो सेशन है काफी लंबा होने वाला है, इसलिए ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो 20 इयर्स ऑफ एज में यहां पर क्या हो जाता है, बीएससी स्टार्ट कर दिया जाता है। और यहां पर जो बीएससी किया जाता है, ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन किया जाता है, अप्रोक्सीमेटली 4 से 5 स्टेप में कंप्लीट किया जाता है। 4 से 5 स्टेप में, मिनिमम 5 स्टेप में यहां पर कंप्लीट किया जाता है, जहां पर ब्रेस्ट को इंस्पेक्ट किया जाता है, यानी एक तरीके से ऑब्जर्व किया जाता है। मिरर के सामने खड़ा होकर, स्टैंड होकर लेडी ऑब्जर्व करती है दोनों ब्रेस्ट में, इक्वलिटी चेक करती है, सिमिलरिटी चेक करती है, क्या क्या चेंजेस हैं, अगर ऐसा देखने को मिलता है तो फिर फर्दर डायग्नोसिस करवाए जाते हैं। उसके बाद यहां पर पालपेट करके देखती है, जो महिला है, जो लेडी है, पाल्पेशन के थ्रू देखती है। उसके अलावा पालपेट के बाद पालपेट निपल को पालपेट करती है। पूरा एक तरीके से पूरा एक प्रोसीजर है जो कि कंप्लीटली मैंने अलग से सेपरेट सेशन के अंदर बताया हुआ है, उसको जरूर से देखें। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है यहां पर, इसलिए आपको याद रखना है। चलेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाता है, 55 का right answer BSc, breast self examination हो जाता है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। और जहां पर भी मैं कहूं प्रीवियसली सेशन के अंदर देखिए, तो प्रीवियसली सेशन के अंदर एक बार विजिट जरूर कीजिएगा, क्योंकि जो मैं बोल रहा हूं तो उसके रिगार्डिंग वहां पर 100% आपको बिल्कुल सफिशिएंट मैटर मिलेगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 56 नंबर क्वेश्चन। 56 नंबर क्वेश्चन सिंपल सा ये कहता है, मेमोग्राफी इज रिलेटेड टू, मेमोग्राफी किससे रिलेटेड है? क्वेश्चन समझ में आ गया। मेमोग्राफी एक डायग्नोस्टिक स्क्रीनिंग टेस्ट माना जाता है, आप सबको पता है किससे रिगार्डेड है, आंसर आपको पुट करना है। चलेगा, पहला ऑप्शन यहां पर है ओरल कैंसर से रिगार्डेड है, सेकंड ऑप्शन है सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड है, थर्ड ऑप्शन है ब्रेस्ट कैंसर से रिगार्डेड है, और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर टीबी से रिगार्डेड है। चलेगा, आंसर आपको देना है कि इसका करेक्ट आंसर होगा, फटाफट कीजिएगा। चलेगा, यहां पर अगर अपन बिल्कुल करेक्ट आंसर देखें तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ब्रेस्ट कैंसर है, किसी लेडी को, कोई भी लेडी हो सकती है जिसको ब्रेस्ट कैंसर है, उसके अंदर मेमोग्राफी करवाया जाता है। मेमोग्राफी क्या होता है सर? मेमोग्राफी एक स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। मेमोग्राफी एक स्क्रीनिंग टेस्ट होता है जिसमें ब्रेस्ट सेल को, ब्रेस्ट को विजुअलाइज किया जाता है, ब्रेस्ट को एग्जामाइन किया जाता है कि ब्रेस्ट में किसी भी टाइप की कोई एबनॉर्मलिटीज तो नहीं है। बिल्कुल ये देखा जाता है क्या है। मेमोग्राफी एक स्पेशल टाइप का मेडिकल इमेजिंग टेस्ट है, मेडिकल इमेजिंग टेस्ट है जिसमें एक्सरे टाइप में, जैसे एक्सरे करते हैं ना वैसे ही एक्सरे टाइप में करा कर यहां पर एक तरीके से ब्रेस्ट, पूरे ब्रेस्ट सेल्स को देखा जाता है, मेमोरीज को देखा जाता है, मेमोरीज ग्लैंड आपने सुना होगा, बिल्कुल उनको विजुअलाइज किया जाता है। तो डायरेक्टली इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाता है, ब्रेस्ट। ब्रेस्ट कैंसर से रिगार्डेड होता है आपका मेमोरी, सॉरी मेमोग्राफी, ठीक है। मेमोग्राफी किससे रिलेटेड है आपका, ब्रेस्ट कैंसर से है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिएगा थोड़ा स्पीडली चलूंगा क्योंकि क्वेश्चन काफी सारे हैं और मैंने कहा है इसी सेशन के अंदर आपका एक ब्लॉक यानी जो फोर्थ ब्लॉक चल रहा है वो फिनिश होना चाहिए, क्योंकि हमारे पास टाइमिंग कम है। आपका एग्जाम डेट अनाउंस हो चुका है 25 फरवरी यानी 25 फरवरी को आपका एग्जाम है, इसलिए क्वेश्चन के लिए ज्यादा टाइमिंग आपको नहीं मिलेगा और थोड़ा स्पीडली चलेंगे क्योंकि अभी फर्स्ट पेपर अपना चल रहा है। इसके बाद एक ब्लॉक और है, फिर आपका फर्स्ट ब्लॉक कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपका सेकंड ब्लॉक स्टार्ट कर दिया, सेकंड पेपर स्टार्ट कर दिया जाएगा जिसके अंदर ऑलमोस्ट फर्स्ट ब्लॉक कंप्लीट है। उसके अलावा पांच ब्लॉक और भी है जो भी काफी बड़े बड़े हैं, तो उनको भी अपन को डिस्कस करना है, इसलिए थोड़ा स्पीडली चलेंगे। मैनेज कीजिएगा स्पीड को, अगर फिर भी ज्यादा लगे तो कमेंट कर दीजिएगा, आपको कोशिश किया जाएगा नेक्स्ट सेशन के अंदर आपका स्पीड कम किया जाएगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 57 क्वेश्चन है frequency of screening for breast cancer. Breast cancer के रिगार्डेड जो फ्रीक्वेंसी होती है, स्क्रीनिंग करवाई जाती है ब्रेस्ट कैंसर के रिगार्डेड, जैसे कि मेमोग्राफी वगैरह हो जाती है या फिर अदर स्क्रीनिंग टेस्ट होती है, उनका फ्रीक्वेंसी क्या होना है, यानी रिपीट कब किया जाता है। मान के चलिएगा आज किसी कोई फीमेल है, अगर उसके अंदर फीमेल के अंदर क्या हो रखा है, ब्रेस्ट से रिगार्डेड कोई प्रॉब्लम है, लंप है, उसने आज टुडे उसने क्या किया है, ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन कर लिया है, अदर इससे रिगार्डेड स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं वो करवा लिए हैं, तो अब डॉक्टर उसको एक बार फिर से कब रिपीट करने को बोलेगा, कितने टाइम पीरियड में, यानी फ्रीक्वेंसी आपसे पूछिए। क्वेश्चन समझ में आ गया? बिल्कुल वही क्वेश्चन पूछ रहा है, सिंपल सा क्वेश्चन यही पूछ रहा है। अगर ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन है किसी लेडी को, सॉरी ब्रेस्ट ब्रेस्ट कैंसर है किसी लेडी को, तो उसका स्क्रीनिंग टेस्ट कितने टाइम पीरियड में रिपीट किया जाता है। क्वेश्चन समझ में आ गया? बिल्कुल। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना। पहला ऑप्शन है यहां पर वंस इन अ थ्री ईयर, तीन साल में एक बार, थ्री ईयर के अंदर एक बार करना है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है वंस इन टू ईयर, दो साल में एक बार। थर्ड ऑप्शन है यहां पर ट्वाइस इन अ ईयर, एक साल में दो बार। और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर वंस इन फाइव ईयर, पांच साल में एक बार। चलेगा, आंसर दीजिएगा फटाफट से, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। कितने टाइम पीरियड बार, कितने टाइम पीरियड बाद जो ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन किया जाता है, स्क्रीनिंग किया जाता है, वो रिपीट किया जाता है, कितने टाइम पीरियड का। चलेगा, आंसर आपको देना है। चलेगा, आंसर आपको देना है, फटाफट कीजिएगा। चलेगा, यहां पर अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर देखें, बिल्कुल करेक्ट आंसर देखें तो वंस इन फाइव ईयर, पांच साल में रिपीट किया जाता है। कितने साल में? पांच साल में, फाइव ईयर में जो स्क्रीनिंग टेस्ट है ब्रेस्ट से रिगार्डेड वो रिपीट किए जाते हैं। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियसली एग्जामों के अंदर पूछे हुए हैं, तो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको याद रखना है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 58 नंबर क्वेश्चन है। 58 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, which of the risk factor of developing breast cancer. Question simple सा यहां पर यह पूछा है कि फॉलोइंग कंडीशन, देखिएगा आपने जो पढ़ा है, आपने जहां भी पढ़ा है, जैसा भी पढ़ा है वो ठीक है, आपको याद होना चाहिए, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन में क्या आंसर है, सूटेबल आंसर आपको लगाना है। ध्यान रहे, क्वेश्चन और आंसर, क्वेश्चन और ऑप्शन के बाहर आपको नहीं जाना है। क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन दिए हैं उन्हीं में से आपको आंसर चूज करना है, इसलिए क्वेश्चन समझिएगा फिर आंसर दीजिएगा। और जहां भी जिस भी कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें भी ऐसा ही होगा।
बाहर नहीं जाता, कोई ऑप्शन बाहर नहीं होता है। जो चार ऑप्शन होते हैं उन्हीं में से आपको आंसर देना होता है, चाहे ऑप्शन गलत हो चाहे सही हो। अगर गलत होता है तो आपको बोनस अंक मिल जाता है, अगर सही होता है तो फिर आपको ऐसे ही मार्क्स मिल जाता है। तो ऑप्शन से बाहर नहीं जाना है। चलेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन होते हैं और उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है। चलेगा, which of these risk factor of developing breast cancer. देखा सिंपल सा यहां पर यह पूछा है आपसे क्वेश्चन है कि नीचे फॉलोइंग ऑप्शन में ऐसा ऑप्शन चूज कीजिएगा कि वो ब्रेस्ट कैंसर कोज करवा सकता है, यानी रिस्क फैक्टर है, ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क फैक्टर है, तो कौन सा रिस्क फैक्टर है ब्रेस्ट कैंसर के रिगार्डेड, वो आपको आंसर देना है। फटाफट से आंसर दीजिएगा, फिर आगे बढ़ेंगे। चलेगा, ऑप्शन फर्स्ट है लेट मिनार्की, सेकंड ऑप्शन है early first pregnancy, third option है अर्ली मेनोपॉज, फोर्थ ऑप्शन है यहां पर नॉन प्रेगनेंसी। चलेगा, किस कंडीशन में ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं? चलेगा, जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? फटाफट कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? ब्रेस्ट कैंसर आपको लगेगा कि सर, सर तीनों चारों ऑप्शन में ही लगभग लगभग ऐसा माना जाता है कि ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस रहते हैं, लेकिन उसमें से भी सूटेबल निकालना है आपको, बिल्कुल सूटेबल निकालना है कि हाँ इससे तो हो ही सकता है, सबसे ज्यादा रिस्क किसका है। चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है आपका option number D, no pregnancy. बिल्कुल प्रेगनेंसी नहीं है तो ऐसी कंडीशन में चांसेस ज्यादा रह जाते हैं, रिस्क क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, इंक्रीज रिस्क देखने को मिलती है वहां पर ब्रेस्ट कैंसर की। तो नो प्रेगनेंसी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बाकी आप कहेंगे कि सर इनसे भी हो सकता है, इनसे भी हो सकता है, बिल्कुल इनसे हो सकता है, मना नहीं किया जा रहा है, लेकिन अप्रोप्रिएट आंसर आपको देना होता है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 59 नंबर क्वेश्चन। 59 नंबर क्वेश्चन है। 59 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, देखिएगा सिंपल सा क्वेश्चन ये कहता है, which type of food intake reduce the risk of breast cancer. किस फूड को लेने से ब्रेस्ट कैंसर होने की रिस्क है रिड्यूस हो जाएगी। क्या हो जाएगी जी, रिड्यूस हो जाएगी। तो किस टाइप का फूड लेना चाहिए कि ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क है कम होने की संभावना रहती है। चलेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। पहला ऑप्शन यहां पर देखिएगा फाइबर रिच डाइट, ऐसी डाइट जिसके अंदर फाइबर ज्यादा से ज्यादा हो। सेकंड ऑप्शन है फैटी डाइट, थर्ड ऑप्शन है हाई प्रोटीन रिच डाइट और फोर्थ ऑप्शन है ए एंड बी। चलिएगा आंसर आपको देना है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपको देना है। क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? किस टाइप की डाइट लेने से ब्रेस्ट कैंसर के चांसेस कम हो जाते हैं? यानी कुल मिलाकर ऐसा पूछा जा रहा है कि किस डाइट को आप लोगे तो आपके अंदर ब्रेस्ट कैंसर नहीं होगा। चलिएगा आंसर आपको देना है फटाफट से।
चलेगा, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल राइट आंसर अपन देखें तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हाई प्रोटीन रिच डाइट, अगर आप डाइट के अंदर प्रोटीन ज्यादा अमाउंट में ले रहे हैं, प्रोटीन ज्यादा अमाउंट में ले रहे हैं तो उसके कारण से ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क है वो कम हो जाता है, ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क है कम हो जाता है, क्योंकि फैट अगर आप ज्यादा लेंगे तो ब्रेस्ट कैंसर के चांसेस हैं, फाइबर डाइट से भी कुछ चांसेस रहते हैं। यहां पर इस क्वेश्चन का बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर अपन देखें तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि हाई प्रोटीन डाइट अगर आप ले रहे हैं तो ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क है काफी हद तक कम हो जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। चलिएगा आपको आंसर बताना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की इस सेशन के अंदर से, आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है globally cervical cancer death in India. India के अंदर अगर अपन बात करें सर्वाइकल कैंसर डेथ की, सर्वाइकल कैंसर डेथ की अगर अपन बात करें स्पेशली इंडिया के अंदर, तो वो किस प्रोपोर्शन में देखने को मिलती है। चलेगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। पहला ऑप्शन यहां पर है nearly one third of population in women, second option है nearly one second, third option है nearly one fourth of the population in women, और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर नियरली फिफ्टी परसेंट। चलिएगा आंसर आपको देना है, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा, सूटेबल आंसर आपको देना है, कितना परसेंट यहां पर चांसेस होता है, कितना प्रोपोर्शन होता है जो कि इंडिया के अंदर स्पेशली देखा जाता है। चलिएगा यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट कीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में एज इट इज पूछा जा सकता है, बिल्कुल रिपीटेड क्वेश्चन है। चलेगा चलेगा यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है, that is option number first बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Nearly one third, nearly one third population in women, one third population in women. देखिएगा इंडिया के अंदर अगर सर्वाइकल कैंसर से डेथ की बात की जाती है तो डेथ कैसे होती है, वन थर्ड, तीन लेडी पर एक लेडी की डेथ होने की संभावना रहती है इंडिया के अंदर स्पेशली ऐसा है। तो याद रखिएगा प्रोपोर्शन आपको याद होना चाहिए। अप्रोक्सीमेटली ऐसा माना गया है कि तीन लेडी में से एक लेडी की डेथ यहां पर होने की संभावना रहती है, ठीक है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन पर। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन पर है और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, बिल्कुल ये सारे क्वेश्चन आपके मॉड्यूल्स के हैं, बिल्कुल आपके मॉड्यूल से बाहर कोई भी क्वेश्चन हमने नहीं रखा है और आपके मॉड्यूल से बाहर कोई क्वेश्चन आएगा भी नहीं आपके एग्जाम में, क्योंकि आप क्या है, Community Health officer है और आप अभी कैसे हैं, ट्रेनिंग पीरियड में हैं, यानी आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुकी है, सिक्स मंथ जो ट्रेनिंग होती है आपने कंप्लीट कर ली, चाहे किसी भी स्टेट से हो आप, स्पेशली rajasthan cho की नहीं कह रहा, सभी स्टेट के कैंडिडेट के लिए कह रहा हूं, जो भी आप CHO कैंडिडेट है जहां पर भी हैं, सिक्स मंथ की ड्यूरेशन आपने कंप्लीट कर लिया, अब आपका एग्जाम का टाइमिंग है, एग्जाम टाइमिंग आपका चल रहा है और एग्जाम आपका आने वाला है। अब एग्जाम में आपको देना है तो क्या देंगे सर? हमने जो ट्रेनिंग की है ना उसी का ही आंसर हमें देना है। जो हमने ट्रेनिंग में सीखा है वही तो हमें वहां पर आंसर देना है। तो बिल्कुल आपका जो एग्जाम सेट होगा ना आपके मॉड्यूल से ही होगा, मॉड्यूल से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। इसलिए सभी कैंडिडेट से कहना चाहूंगा, सभी कैंडिडेट जो भी कैंडिडेट है जहां भी है अभी इसी टाइम कहीं पर भी है, ऑल इंडिया कहीं भी किसी भी स्टेट में है, लेकिन सभी से कहना चाहूंगा इधर उधर की बुक्स या इधर उधर के नोट्स पढ़ने की आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर आप पढ़ना ही चाहते हैं तो अपने मॉड्यूल्स पढ़े। अगर बिल्कुल आपको लगता है कि नहीं हमें तो पढ़ना ही है तो फिर अपने मॉड्यूल्स को उठाइए, पेंसिल उठाइए और गोले मारे काली कर दिए। जब मॉड्यूल्स को काला कर दो, क्वेश्चन निकाल के निकाल दो, उसमें ढूंढ कर निकाल दो। लेकिन अदर टॉपिक्स या अदर जगह से नोट्स या फिर कहीं कोचिंग्स पे पढ़ रहे हो, कहीं कहीं पर पढ़ रहे हो, मैं वो नहीं कह रहा कहां कौन पढ़ रहा है, जहां भी पढ़ रहे हो, बिल्कुल अदर कोई कंपिटेटिव एग्जाम टाइप में इसमें क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेंगे, बता दूं पहले ही। इसीलिए याद रखेगा मॉड्यूल से बाहर आपका कोई एग्जाम नहीं जाएगा, कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा। अगर फिर भी चला जाता है तो ना के बराबर जाएगा यार, एक दो परसेंटेज चला भी गया तो क्या फर्क पड़ता है। लेकिन 99% की एग्जाम पेपर आपके मॉड्यूल से बनेगा, क्योंकि आप ट्रेनिंग पीरियड पीरियड में हो, आप कंपटीशन नहीं दे रहे हो, केवल आपको ट्रेनिंग पीरियड के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा। इसीलिए सभी कैंडिडेट से कह रहा हूं, इसलिए आप मॉड्यूल अगर पढ़ना ही चाहते हो तो मॉड्यूल्स पढ़े, बाकी अदर इधर उधर जान, आने जाने की दिक्कत नहीं है। और यहां पर G1 Education पर बिल्कुल मॉड्यूल्स से ही रिगार्डेड सारे क्वेश्चंस होते हैं, मॉड्यूल्स के ही सारे क्वेश्चन होते हैं, मॉड्यूल से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं होता है। मॉड्यूल्स के अंदर जो जो क्वेश्चन है, जहां से क्वेश्चन बन सकता है, हर लाइन से आपसे क्वेश्चन बनाकर आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है। और उसके रिगार्डेड आगे बढ़ते हैं, फिर बाद, बाद में डिस्कस करते हैं इस पॉइंट को। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। टाइमिंग अपने पास कम है और सेशन अभी काफी बड़ा है। चलेगा, क्वेश्चन है यहाँ पर 62 नंबर क्वेश्चन और कह रहा है how many vaccine are available for the prevention of the cervical cancer. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रीवियसली bpcchn के अंदर इंपॉर्टेंट है, याद रखेगा, पूछा हुआ है। प्रीवियसली bpcchn के अंदर ये जो टीज क्वेश्चन पूछा हुआ है, याद रखेगा, प्रीवियसली क्वेश्चन पेपर उठाकर देख सकते। और आई थिंक ये फरवरी या जून का जो एग्जाम हुआ था लास्ट ईयर, उसके अंदर ये पूछा गया था, एज अ टीज बिल्कुल लाइन भी चेंज नहीं हुई थी। ये पूछा था कि सर्वाइकल कैंसर के लिए उसके अगेंस्ट प्रिवेंशन के रिगार्डेड कितने टाइप की वैक्सीन अवेलेबल हैं। चलेगा, जल्दी से बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वन, ऑप्शन नंबर बी है सेकंड मतलब टू, ऑप्शन नंबर सी है थ्री, ऑप्शन नंबर डी है फोर। चलेगा, क्या इसका करेक्ट आंसर है? आंसर आपको देना है, फिर इसका करेक्ट आंसर आपको बताया जाएगा, डोंट वरी।
G1 Education के साथ जुड़ गए तो इंपॉर्टेंट सारा कुछ निचोड़ कर दे दिया जाएगा, डोंट वरी। और एक ही पेपर नहीं, दोनों तीनों पेपर आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे, डोंट वरी, पेशेंस रखिएगा। चलेगा, यहां पर बिल्कुल जो करेक्ट आंसर होगा आपका option number second, option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड अपन बात करें, सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड अपन बात करें तो दो टाइप की वैक्सीन यहां पर अवेलेबल हैं। कितने टाइप की वैक्सीन अवेलेबल हैं? दो टाइप की, बाइवेलेंट और मल्टीवेलेंट वैक्सीन है यहां पर अवेलेबल है। कौन कौन सी? बाइवेलेंट और मल्टीवेलेंट। अगर नाम की अगर अपन बात करें तो एक होती है यहां पर गार्डासिल, एक होती है गार्डासिल, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। आपके मॉड्यूल्स के अलावा कहीं पर आपको नहीं मिलेगा, आपको बताया भी नहीं जाएगा। अगर कोई कहां से आप पढ़ रहे हैं तो वहां पर बताया भी नहीं जाएगा, इसलिए बता रहा हूं, इसलिए बता रहा हूं आपके मॉड्यूल्स के अंदर है। पेज नंबर भी बता दूं आपको, आप चाहे तो पेज नंबर बता दूं आपको, अप्रोक्सीमेटली ये आपके इसी ब्लॉक के अंदर यानी फोर्थ ब्लॉक के अंदर 40 नंबर पेज पर हैं, आप देख लीजिएगा। गार्डासिल और सर्वारिक्स, गार्डासिल और सर्वारिक्स जो वैक्सीन है, सर्वारिक्स वैक्सीन है, सर्वारिक्स, ये दो टाइप की वैक्सीन है अवेलेबल है आपके सर्वाइकल कैंसर के प्रिवेंशन के रिगार्डेड। दो टाइप की वैक्सीन है, दो टाइप की वैक्सीन है। और ये कौन सी वैक्सीन है, किसके रिगार्डेड प्रिवेंशन देती है? एचपीवी, हीमोफिलस, सॉरी एचपीवी क्या है? चलेगा, तो दो टाइप की दो टाइप की वैक्सीन यहां पर अवेलेबल हैं जो कि प्रिवेंशन देती हैं सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड। और सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड आप सबको पता है कारण कौन होता है सर, मेनली एचपीवी होता है। एचपीवी क्या होता है? जनरली ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है। क्या होता है? ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है, जिसके रिगार्डेड प्रिवेंशन कौन देता है? ये दो टाइप की वैक्सीन प्रिवेंशन देती है। कौन कौन सी सर, हमें याद होना चाहिए, बिल्कुल भूलना नहीं है। दो टाइप की वैक्सीन है, एक टाइप की वैक्सीन है दैट इज गार्डासिल है, दूसरे टाइप की वैक्सीन है दैट इज सर्वारिक्स है। क्वेश्चन एग्जाम में as it is put up हुआ है, तो यहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप हो सकता है, तो आपको याद रखना है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा पूछा है, काफी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियसली क्वेश्चन आपने देखा है तो बिल्कुल आपका सही आंसर होगा। चलेगा, यहां पर क्वेश्चन है, which of these vaccine prevention for the cervic, cervical cancer. Question यहां पर सिंपल सा ये पूछा है कि फॉलोइंग ऑप्शन में से कौन सी ऐसी वैक्सीन है जो कि सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड प्रिवेंशन प्रोवाइड करती है, सर्वाइकल कैंसर से प्रिवेंशन देती है, कौन सी वैक्सीन है? पहला ऑप्शन है यहां पर गार्डासिल, सेकंड ऑप्शन है यहां पर सर्वारिक्स, और थर्ड ऑप्शन है यहां पर बोथ, और फोर्थ ऑप्शन यहां पर नन ऑफ दिस। चलेगा, आंसर आपके सामने है और उम्मीद है सबको पता चल गया होगा, क्योंकि प्रीवियसली क्वेश्चन के अंदर मैंने डिस्कस कर लिया है, प्रीवियसली क्वेश्चन के अंदर अपन ने देख लिया है। गार्डासिल और सर्वारिक्स दोनों ही क्या करती हैं?
गार्डासिल और सर्वारिक्स दोनों ही क्या करती हैं? सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड प्रिवेंशन देती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होता है आपका? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है। क्या होता है जी? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है। बोथ सर्वारिक्स और गार्डासिल दोनों ही क्या करती हैं? सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड प्रिवेंशन देती है। याद रखेगा, इंपॉर्टेंट है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल सा ये पूछा हुआ है, what is the recommended age for the HPV vaccination administration. चलेगा, सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है और मैं पहले ही बता दूं, बार बार बता रहा हूं, मॉड्यूल से लिए क्वेश्चन है, मॉड्यूल्स के अंदर मिलेंगे और आपके एग्जाम में भी मॉड्यूल से ही क्वेश्चन बनेंगे। पूरा मॉड्यूल्स निचोड़ कर आपको दिया जाएगा, लेकिन वो आपको याद होना चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम में भी यही क्वेश्चन आएंगे, इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। पहले ही बता दूं, इनसे बाहर आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इसलिए कंटिन्यू कंसंट्रेशन के साथ बने रहेगा। चलेगा, यहां पर क्वेश्चन ये पूछा है कि जो एचपीवी अपन लगाते हैं, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के रिगार्डेड प्रिवेंशन के रिगार्डेड जो वैक्सीनेशन अपन लगाते हैं, सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड है, तो वो किस टाइम पीरियड में लगाते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कब करते हैं एचपीवी को, एचपीवी वैक्सीनेशन कब करते हैं, टाइम पीरियड पूछा। पहला ऑप्शन यहां पर 18 टू 45 ईयर, सेकंड ऑप्शन यहां पर 10 टू 12 ईयर, थर्ड ऑप्शन है 20 टू 40 ईयर और फोर्थ ऑप्शन है अबाउट 20 ईयर। चलेगा, जल्दी से आपको आंसर देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। चलेगा, जल्दी से आंसर देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा, जल्दी कीजिएगा। चलेगा, यहां पर इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यहां पर जो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है that is option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहां पर जो वैक्सीनेशन करवाया जाता है एपीवी के रिगार्डेड, एचपीवी के रिगार्डेड, सॉरी हिमो, एचपीवी के रिगार्डेड जो वैक्सीनेशन करवाया जाता है, सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड प्रिवेंशन के लिए जो एचपीवी वैक्सीनेशन करवाया जाता है, किस एज पर करवाया जाता है, वो करवाया जाता है टेन टू ट्वेल्व ईयर पर। टेन टू ट्वेल्व ईयर्स पर यह करवाया जाता है और अप टू ये 45 तक करवाया जा सकता है, up to 45 years of age तक ये करवाया जा सकता है। याद रखिएगा, याद रखिएगा, भूलना नहीं, ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए आपको याद होना चाहिए। कितनी एज पर करवाया जाता है, 10 टू 12 इयर्स ऑफ एज पर यह करवाया जाता है। अगर गवर्नमेंट इसको परमिट करती है तो 45 इयर्स, अप टू 45 इयर्स तक इसको परमिट कर सकती है, लेकिन बेसिकली अगर क्वेश्चन का आंसर अपन देखें तो 10 टू 12 ईयर ही इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन डिस्कस करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 65 नंबर, और 65 नंबर क्वेश्चन कहता है HPV vaccination is store in which temperature. जो एचपीवी वैक्सीन है वो किस टेम्परेचर पर स्टोर किए जाते हैं। क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना क्या है? क्वेश्चन सिंपल सा ये है कि जो एचपीवी वैक्सीन है, एचपीवी वैक्सीन है वो किस टेम्परेचर पर स्टोर करके रखे जाते हैं? एचपीवी वैक्सीन यानी सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड, प्रिवेंशन के रिगार्डेड जो वैक्सीन लगवाई जाती हैं, एचपीवी वैक्सीन है जिसमें गार्डासिल और सर्वारिक्स आती हैं, उनको किस टेम्परेचर पर रखा जाता है? टेम्परेचर आपसे पूछा गया है। चलिएगा जल्दी से आंसर देना है। पहला ऑप्शन है यहां पर two to six degree Celsius, second option है thirty two degree Celsius, third option है twenty eight to thirty two degree Celsius और फोर्थ ऑप्शन है टू टू एट डिग्री सेल्सियस। चलेगा जल्दी से आपको आंसर देना है, फटाफट कीजिएगा, जल्दी कीजिएगा, आंसर देना है, फिर उसके बाद करेक्ट आंसर आपको बताया जाएगा और आगे बढ़ा जाएगा। जल्दी की जल्दी कीजिएगा, फटाफट, जल्दी जल्दी चलेगा। यहां पर इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर है option number D. Option number D बिल्कुल करेक्ट आंसर है। टू से लेकर एट डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर में, प्लस में है, ध्यान रहे, प्लस टू से लेकर plus eight degree centigrade temperature पर गार्डासिल और सर्वारिक्स वैक्सीन यानी एचपीवी वैक्सीन को स्टोर करके रखा जाता है। याद रखिएगा, भूलना नहीं है, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, 66 नंबर क्वेश्चन है। 66 नंबर क्वेश्चन है, क्या, क्या, कहता क्या है देखिएगा। What is the dose and route of the HPV vaccination. चलेगा आंसर दीजिएगा कि एचपीवी वैक्सीनेशन का डोज क्या है, कितना डोज लगाया जाता है, इसका रूट क्या है। चलेगा जल्दी से आंसर दीजिएगा क्या इसका करेक्ट आंसर है, कितना डोज और कितना रूट लगाया जाता है, सॉरी कितना डोज और किस रूट से लगाया जाता है एचपीवी वैक्सीन को, आंसर देना है। पहला ऑप्शन यहां पर है one M L intradermal, one M L ID यहां पर लगाया जाएगा। सेकंड ऑप्शन है टू एम एल I am लगाया जाएगा। थर्ड ऑप्शन है zero point five M L I M लगा जाएगा और फोर्थ ऑप्शन है one point five M L subcutaneous S C लगाया जाएगा। चलेगा जल्दी से आंसर बता दीजिएगा, I am लगाया जाएगा या आईडी लगाया जाएगा या एससी लगाया जाएगा, डोज कितना लगाया जाएगा, आंसर आपको देना है। और जिसको याद नहीं होना फ्रेंड्स, बिल्कुल जिसको याद नहीं है नोटबुक साथ में रखे, मेंशन करते रहिए, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। एज इट इज क्वेश्चन पूछा हुआ है और एज इट इज क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, याद रखिएगा। चलेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है, फटाफट से कीजिएगा, जल्दी कीजिएगा। चलेगा, इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल राइट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। 0.5 एमएल डोज इसकी लगाई जाती है। डोज कितनी लगाई जाती है जी? बिल्कुल 0.5 एमएल लगाई जाती है। रूट की बात करें तो आईएम लगाया जाता है, इंट्रामस्कुलरली लगाया जाता है, आईएम लगाया जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, तो यहां से याद रखिएगा एचपीवी वैक्सीनेशन को 0.5 एमएल लगाया जाता है और आईएम रूट से इंट्रामस्कुलरली इसको लगाया जाता है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, बिल्कुल यहां से निचोड़ कर मैंने क्वेश्चन निकाल दिए, बिल्कुल यहां से निचोड़ कर क्वेश्चन निकाल दिए, इनसे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है total dose of HPV vaccination, जो एचपीवी वैक्सीनेशन करवाई जाती है गार्डासिल सर्वारिक्स की, वो कितनी करवाई जाती है, कितनी डोज अवेलेबल करवाई जाती है? क्या यहां पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर दीजिएगा। क्या यहां पर थ्री डोज, तीन डोज लगाई जाती है? क्या यहां पर केवल वन डोज लगाई जाती है? क्या यहां पर पांच डोज लगाई जाती है, फाइव डोज लगाई जाती है? क्या यहां पर टू डोज लगाई जाती है? चलेगा, आंसर आपको देना है, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? एचपीवी वैक्सीनेशन के कितने डोज लगाए जाते हैं? आंसर आपको देना है फटाफट से, जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? चलेगा, यहां पर जो वैक्सीनेशन करवाया जाता है इसकी तीन डोज लगाई जाती है। कितनी डोज लगाई जाती है? बिल्कुल इसकी तीन डोज लगाई जाती है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब दोनों ही डिफरेंट होती है, गार्डासिल सर्वारिक्स दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग पे लगाई जाती है, ठीक है। तो यहां पर तीन डोज लगाई जाती है। इसके रिगार्डेड एक सेपरेट सेशन आपको छोटा सा सेशन करके मैं अवेलेबल करवाऊंगा, जिसके अंदर वैक्सीनेशन यानी कि एचपीवी वैक्सीनेशन से रिगार्डेड सारे क्वेश्चन मैं मोल्डेड करके आपको दे दूंगा। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्योंकि क्वेश्चन सेशन काफी बड़ा होने वाला है, क्वेश्चन काफी समथिंग ज्यादा जाने वाले, क्योंकि मैंने कहा है 150 समथिंग क्वेश्चन अपन इस सेशन के अंदर सोल्व करेंगे, तो अभी तो केवल 68 क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा स्पीडली चलूंगा क्योंकि ब्लॉक कंप्लीट करना है आज के इसी सेशन के अंदर। बस आपको भी कंटिन्यूअसली बने रहना है ताकि सेशन में ये सेशन पूरा हो जाए और इस सेशन के अंदर आपका ब्लॉक भी पूरा हो जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 68 नंबर क्वेश्चन, और 68 नंबर क्वेश्चन है most common cancer occur in India. India के अंदर मोस्ट कॉमनली कौन सा कैंसर देखने को मिलता है? इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमनली कैंसर कौन सा देखने को मिलता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आंसर देना है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आंसर देना है, जो आपने पढ़ा है वो आंसर नहीं देना है, अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर देना है। फटाफट से आंसर दीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है cervix cancer, option number second है bone cancer, option number third है lung cancer, option number fourth है यहां पर रीनल कैंसर। चलेगा, जल्दी से आपको आंसर देना है। Most common cancer occur in India, India के अंदर इन फॉलोइंग ऑप्शन में से कौन सा कैंसर है जो कि जनरली देखने को मिलता है?
चलेगा, इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल राइट आंसर है that is option number first. Option number first बिल्कुल राइट आंसर है, सर्विक्स कैंसर बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। ऑप्शन के अकॉर्डिंग बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका option number first cervix cancer. यहीं पर मैं आपको एक और जानकारी दे दूं ताकि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप इजीली सोल्व कर पाए। चलेगा, यहां पर देखेगा टॉप फाइव कैंसर अपन देखेंगे, टॉप फाइव कैंसर अपन देखेंगे, याद रखिएगा। देखेगा सबसे पहले अपन कैंसर देखेंगे, टॉप फाइव कैंसर लिखा हुआ है यहां पर, top five cancer in female, specially किस जेंडर के अंदर, फीमेल के अंदर देखेंगे, इंडिया के अंदर देखेंगे। According to data, according to data 2018, 2018 के अकॉर्डिंग डाटा है ये, और इसी के अकॉर्डिंग अपन देखेंगे, आपके एग्जाम में भी इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आएगा। तो देखेगा सबसे मोस्ट कॉमन जो कैंसर अगर अपन कहे, ब्रेस्ट कैंसर देखने को मिलता है। कहां पर ब्रेस्ट कैंसर देखने को मिलता है? इंडिया के अंदर और फीमेल के अंदर। फीमेल के अंदर इंडिया के अंदर सबसे मोस्ट कॉमन कैंसर देखने को मिलता है ब्रेस्ट कैंसर। याद रखेगा क्या देखने को मिलता है? ब्रेस्ट कैंसर देखने को मिलता है। अगर सेकंड मोस्ट कॉमन की बात करें, सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर की बात करें तो ओरल कैंसर या लिप कैंसर देखने को मिलता है। याद रखेगा फीमेल की बात कर रहा हूं, इंडिया की बात कर रहा हूं, इंडिया की बात करते हुए फीमेल है, फीमेल जेंडर की बात की जा रही है स्पेशली, मेल और फीमेल दोनों की बात करेंगे, डोंट वरी, पेशेंस रखेगा। चलेगा, मोस्ट कॉमन कैंसर क्या हो गया? ब्रेस्ट कैंसर हो गया। सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर क्या हो गया? ओरल कैंसर हो गया। अगर इसके बाद थर्ड मोस्ट कॉमन का है तो सर्विक्स कैंसर होता है। Third most common cancer that is cervix cancer, और fourth most common cancer that is lung cancer. Fourth most common cancer that is lung cancer, और fifth most common cancer that is stomach और गैस्ट्रिक कैंसर। याद रखिएगा first most common cancer in female in India breast cancer जाता है आपका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार बना लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में एज इट इज पूछा जा सकता है कि most common cancer in India, female की बात की जा रही है, most common cancer in female in India that your answer is breast cancer. क्या होगा? ब्रेस्ट कैंसर। अगर सेकंड मोस्ट की बात किया जाए तो ओरल कैंसर होगा, थर्ड की बात किया जाए तो सर्विक्स कैंसर होगा, और फोर्थ की बात किया जाए तो लंग कैंसर होगा, और फिफ्थ की बात किया जाए तो फिर गैस्ट्रिक कैंसर होगा। यह बात है आपकी फीमेल के अंदर, यानी इंडिया के अंदर अगर फीमेल के अंदर कैंसर देखने को मिला है, सबसे पहले नंबर पे मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है आपका ब्रेस्ट कैंसर, उसके बाद ओरल कैंसर, उसके बाद सर्विक्स कैंसर, फिर लंग कैंसर और फिर गैस्ट्रिक कैंसर। उम्मीद है आपको याद हो गया होगा, तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और नोट कर लिया तो बहुत ही अच्छा किया आपने। चलिएगा आगे बढ़ते हैं और मेल के, अब फीमेल के बाद मेल और जान लेते हैं। मेल की अगर अपन बात करें, top most common five cancer यहां पर है, मेल के अंदर है, इंडिया के अंदर है, डाटा वही 2018 का है। चलेगा, most common cancer in male in India that is oral cancer, lip cancer या फिर ओरल कैंसर होगा।
Second most common cancer in male in India that is lung cancer. क्या होगा जी? लंग कैंसर होगा। Third most common cancer in male in India that is stomach और गैस्ट्रिक कैंसर, स्टमक और गैस्ट्रिक कैंसर। और फोर्थ की अगर बात करें तो कोलोरेक्टल कैंसर, और फिफ्थ की बात करें तो इसोफेजियल कैंसर। यहां से आपसे क्वेश्चन केवल फर्स्ट नंबर पर पूछा जा सकता है। First most common cancer in India in male that is your answer is oral cancer. याद रखेगा ओवर ओरल कैंसर मेल के अंदर इंडिया के अंदर सबसे मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है, उसके बाद लंग्स कैंसर देखने को मिलता है। ठीक है, तो चलेगा वापस आ जाते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू पर और अपने क्वेश्चन पर। चलेगा, यहां पर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा था देखिएगा, यहां पर आपसे क्वेश्चन क्या किया गया था, most common cancer occur in India. India के अंदर मोस्ट कॉमन कैंसर कौन सा देखने को मिलेगा? ये तो है नहीं, ये है नहीं, ये है नहीं, क्या है? सर्वाइकल कैंसर। बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। चलेगा आगे बढ़ जाते हैं, वापस आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं 69 नंबर क्वेश्चन। और 69 नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, देखिएगा समझिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। चलेगा, 69 नंबर क्वेश्चन कहता है what is the early sign of cervical cancer. Cervical cancer का अर्ली साइन क्या होता है, यानी सर्वाइकल कैंसर कैसे मान के चलेगा, जो एचपीवी वायरस होता है, एचपीवी माइनस वायरस होता है, उस वायरस ने क्या किया, इन्फेक्शन कोज किया, यानी एचपीवी, एचपीवी वायरस यानी कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है, उसने इन्फेक्शन कोज किया। इन्फेक्शन कोज होने के बाद उसके अंदर कैंसर स्टार्ट हो गया। तो कैंसर जैसे ही उसके अंदर स्टार्ट हो गया तो उसके अंदर जनरली अर्ली स्टेज के अंदर अर्ली साइन कौन सा देखने को मिलता है, सबसे पहले साइन कौन सा उसके अंदर देखने को मिलता है। चलेगा, आंसर आपको देना है, फिर आगे आगे बढ़ेंगे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा, यहां पर देखिएगा पहला ऑप्शन है एसिम्टोमेटिक, सेकंड ऑप्शन है यहां पर पेन देखने को मिलेगा, थर्ड ऑप्शन है यहां पर बैक एक होगा, और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर ब्लीडिंग पर वेजाइना होगा। सर्वाइक्स, सर्विक्स कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है, तो सबसे पहले कौन सा क्लिनिकल फीचर अर्ली साइन क्या देखने को मिलेगा। चलिएगा जल्दी से आपको आंसर देना है, फिर आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा, यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। जो सर्वाइकल कैंसर होता है उसका अगर अर्ली स्टेज में अगर अपन साइन सिम्टम देखें तो बिल्कुल साइन सिम्टम नहीं होते, यानी असिम्टोमेटिक ये होता है, बिल्कुल कोई साइन सिम्टम यहां होते हैं, बिल्कुल कोई साइन सिम्टम यहां पर नहीं होते हैं, यानी फ्री ऑफ सिम्टम्स अपन कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? फ्री ऑफ सिम्टम्स यहां कह सकते हैं। अर्ली स्टेज की बात किया जा रहा है, केवल अर्ली स्टेज की बात किया जाता है, और जैसे जैसे ए इसकी स्टेज एडवांस होती जाती है वैसे वैसे इसमें क्लिनिकल फीचर देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर क्लिनिकल फीचर देखने को मिल जाते हैं। कैसे कैसे क्लिनिकल फीचर देखेंगे, जैसे कि पेन हो सकता है, बैकएक हो सकता है, वेजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, या फिर अदर काफी सारे क्लिनिकल फीचर यहां पर देखने को मिल सकता है। इसलिए ध्यान रहे अर्ली स्टेज में जो सर्वाइकल कैंसर होती है वो असिम्प्टोमेटिक होती है, यानी किसी भी टाइप का किसी भी टाइप का सिम्टम्स वहां पर जनरेट नहीं होता है, फ्री ऑफ सिम्टम्स यहां पर ये होती है। चलेगा, उम्मीद है समझ में आ रहा होगा, और समझ में आ रहा है तो सेशन को लाइक शेयर करते रहेगा फ्रेंड्स सभी, ताकि सभी तक सेशन पहुंच जाए और सभी को बेनिफिट हो। और जो भी कैंडिडेट पहली बार सेशन पर विजिट करते हैं, चैनल पर विजिट करते हैं, वो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरीके से सेशन आपको continuously daily up to date यहां पर मिलते रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी नंबर, सत्तर नंबर क्वेश्चन है और कहता है HPV can cause, HPV can cause. चलेगा, एचपीवी किससे रिगार्डेड है, किस टाइप का कैंसर कोज करता है? एचपीवी सर अभी तो बताया मैंने क्या होता है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है। क्या होता है एचपीवी? ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है। अब ह्यूमन पेपिलोमा वायरस क्या कोज करता है सबको पता होगा। चलेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर दे दीजिएगा फटाफट से। ऑप्शन ए है ओरल कैंसर, ऑप्शन बी है रेक्टल कैंसर, ऑप्शन सी है सर्वाइकल कैंसर, ऑप्शन डी है सर्वाइकल बोन कैंसर। चलेगा, अब आंसर आपको देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। एचपीवी यानी ह्यूमन पेपिलोमा वायरस क्या कोज करता है, आप सबको याद है, फटाफट से टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर बताकर आगे बढ़ जाएंगे। चलेगा, एचपीवी की अगर बात करें तो सर्विक्स कैंसर, सर्वाइकल कैंसर ये कोज करता है, ठीक है, तो याद रखेगा, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में काफी कुछ अपन डिस्कस कर।